Hi friends, how are you all and welcome to my channel. आज की जो रेसिपी है वो aloo chaat ki recipe है, वो भी मेरे तरीके से। चलिए तो उसे स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and press the bell icon. तो सबसे पहले मैंने बॉइल्ड पोटैटो लिया है। मैं तीन स्मॉल साइज़ के आलू को मैंने बॉईल कर लिया था दो घंटे पहले। उसके बाद मैंने फ्रीज़ में रखा है। अब उसकी स्लाइसेस कर रही हूँ। इस तरह से थिन स्लाइसेस आपको काट लेने हैं लाइक this. और फिर इसको जिस बाउल में आपको बनाना है उसमें आप डाल लें। उसके बाद आप कर्ड लें, कर्ड को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ये देखें, इस तरह से मिक्स कर लें, इसका टेक्सचर देख लें। कर्ड मिलाएं, सारी चीज़ें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें और टेक्सचर के अकॉर्डिंग डालें। इसका कोई मेज़रमेंट नहीं है, चाट में जो भी डालो वो कम ही लगता है। ये ग्रीन चटनी है, पुदीने और धनिया पत्ती की चटनी है जिसमें शुगर ऑलरेडी डाला हुआ है। अगर आपने शुगर नहीं डाला है तो आप इस पॉइंट पे शुगर भी डाल सकते हैं चटनी के साथ। भुना कुटा ज़ीरा है, करीब आधा चम्मच है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। ग्रीन चिली है कटी हुई, चिली फ्लेक्स है, सॉल्ट है। अगर आपको चटनी की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बताएं। ये ऑलरेडी मीठी चटनी है तो मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाते हैं। इमली का पल्प है ये, जिसको मैंने पानी में भिगो दिया था, फिर इसे छान लिया है। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इसे सर्व सर्व करते हैं। सर्विंग प्लेट में आप इसे निकालें। ये बहुत ही आसानी से और देखिए कितना फास्ट बन गया है। बस आपने कुछ करना नहीं है, आलू को सुबह बॉईल कर लें और फिर अफ्तार में खाएं। ये रमज़ान के लिए भी बहुत अच्छा रेसिपी है। तो गार्निशिंग के लिए जो हमारा बचा कुचा है सारा चीज़ें वो इसमें डाल लेते हैं। लाइक चिली फ्लेक्स हो गया, ग्रीन चटनी, कर्ड, भुना कुटा ज़ीरा जो हमने अंदर डाला है, फिर उसको ऊपर से थोड़ा सा गार्निश कर लेते हैं। अनार आप डाल लें, इससे एक स्वीट सा जो आएगा, क्रंचीनेस आएगा, ये इसको इस फ्लेवर को किक करेगा, ये इस रेसिपी को किक कर सकता है फ्लेवर टेस्ट में। तो आप इसे डालें। ये देखिए aloo chaat बन के रे, रेडी हो चुका है। रमज़ान स्पेशल रेसिपी है ये और इजी तरीके से झटपट बनने वाली रेसिपी है। आप लोग प्लीज़ जाएँ, ज़रूर ट्राई करें। Thank you.